पिर से दिल्ली के अंदर आम आदमी की सरकार बनने जा रही है आम आदमी की सरकार बनी है फर्क सिर्फ इतना है कि पिछली बार कुछ कमी रह गई थी आठ सीटों की कमी रह गई थी इस बार दिल्ली की जंता ने और उपर वाले ने वो कमी पूरी कर दी और इस बार पूर्न बहुमत के साथ दिल्ली के अंदर आम आदमी की सरकार बनने जा रही है दोस्तों मुझे ये तो पता था कि दिल्ली के लोग मुझे प्यार करते हैं हमें प्यार करते हैं लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि दिल्ली के लोग हम लोगों को इतना प्यार करते हैं सत्तर में से सड़ सट सीटे हैं दोस्तों जिस दिन नतीजे आ रहे थे ऐसे लग रहा था जैसे सीटों की बारिश हो रही है हर धरम के लोगों ने आम आदमी को वोट दिया हिंदूों ने वोट दिया मुसल्मानों ने वोट दिया इसाईयों ने वोट दिया सिखों ने वोट दिया जैनियों ने वोट दिया हर जाती के लोगों ने वोट दिया गरीबों ने खूब जम के वोट दिया अमीरों ने भी वोट दिया कि सत्तर में से सड़ सड़ सीटें यह किसी इनसान के काम की वज़े से नहीं हो सकता यह तो कुदरती करिश्मा है दोस्तों कुदरत ने कोई करिश्मा किया है उपर वाला कुछ कहने की कोशिश कर रहा है हमें यह समझना पड़ेगा कि उपर वाले की मन्शा क्या है उपर वाला क्या कहना चाह रहा है दोस्तों उपर वाला कोई बहुत बड़ा काम करना चाह रहा है उपर वाले की कोई बहुत बड़ी मन्शा है हम तो केवल निमित मात्रे हैं हम तो केवल माध्यम हैं लेकिन हम बहुत सो भाग्यशाली हैं कि उपर वाले ने हमें अपना निमित चुना उपर वाले ने हमें अपना माध्यम चुना लेकिन दोस्तों जब इतनी बड़ी जीत मिलती है जब इतनी बड़ी सफलता मिलती है तो इनसान के मन में एहंकार जागता है और अगर एहंकार जागता है तो फिर सब कुछ खतम हो जाता है फिर कुछ नहीं बच्चता इसलिए हम सब लोगों को मुझे हमारे मंत्रियों को हमारे सभी MLS को हम सब के परिवारों को हम सब कारेकरताओं को सब लोगों को बहुत चोकरना रहना पड़ेगा बार बार अपने अंदर जहांके देखना पड़ेगा अपने आपको टटोलना पड़ेगा कि कहीं हमारे अंदर एहंकार तो नहीं जाग ग्याँ क्योंकि अगर एहंकार जाग गया तो हम कभी अपना मिशन पूरा नहीं कर पाएंगे जिस मिशन को हम लोग लेके चले हैं दोस्तों अभी पिछले कुछ दिनों से मैं टीवी पे सुन रहा हूँ हमारे कुछ लोग कह रहे हैं अब हम यहां का भी चुनाव लड़ेंगे अब हम वहां का भी चुनाव लड़ेंगे अब हम पाँच राजियों के चुनाव लड़ेंगे अब हम दस राजियों के चुनाव लड़ेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा एहंकार नजर आ रहा है मुझे मुझे लगता ये ठीक नहीं है कॉंग्रेस को लोगों ने क्यूं हराया था क्यूंकि कॉंग्रेस के अंदर एहंकार आ गया वही भारतिय जन्ता पार्टी जिसको मई के महीने में लोगों ने इतना भारी बहुमत दिया आज भारते जंता पार्टी को लोगों ने क्यूं हराया क्योंकि बीजेपी के अंदर एहंकार आ गया पिछले साल हम लोगों को 28 सीटे मिली लेकिन शायद कहीं ना कहीं हमारी पार्टी के अंदर भी एहंकार आ गया और हमारी पार्टी ने तै कि पूरे देश के अंदर सारे चुनाव लड़ेंगे और भगवान ने हमें हमारे एहंकार की सजा दी और लोगसभा के अंदर जो हुआ हमें पता चल गया उससे हमें सबख लेना चाहिए एहंकार नहीं करना चाहिए मैंने तो ते किया है भगवान ने मुझे आदेश दिया है दिल्ली की जनता ने मुझे आदेश दिया है दिल्ली की जनता ने मुझे प्यार दिया है दिल्ली की जनता ने मुझे पे विश्वास किया है मैं पान साल तक दिल्ली में रहकर केवल और केवल दिल्ली की जनता की सेवा करूँगा और अपनी जिम्मेदारी को पूरे तन, मन, धन के साथ निभाने की कोशिश करूँगा मेरे पास कुछ लोग आए कुछ डॉक्टर्स आए उन्होंने कहा जी कभी कभी टोपी पहन के कुछ लोग आते हैं और हमारे हस्पताल में गुंडा गर्दी करते हैं मेरा एक निवेदन है मुझे पूरा यकीन है हमारे कारे करता कभी ऐसा नहीं कर सकते हमारे कारे करताओं ने अपनी नौकरिया छोड़ छोड़ के अपने परिवार का त्याग करके बहुत बड़ी-बड़ी कुर्बानिया दी है लेकिन फिर भी हो सकता है कुछ भी पक्षी लोग हमारी टोपियां पहन के हमें बदनाम करने की कोशिश करें लेकिन कोई भी हो अगर हमारा कोई कारे करता भी एहंकार में आके गुंडागर्दी करता है या दूसरी पार्टी का कोई व्यक्ति हमारी टोपियां पहन के करता है गलत काम करता है मैं आज यहां से सभी अधिकारियों को सभी पुलिस वालों को ये निर्देश देना चाहता हूँ कि अगर कोई टोपी पहन के गुंडागर्दी करे उसको बक्षना मत तुरंट पकड़ के उसको जेल में डाल देना वो आम आदमी पार्टी का होई नी सकता और जितनी सजा कानून में लिखिया उसको उससे दुगनी सजा देना मुझे याद है अन्ना अंदोलन के दोरान हम लोग खूब नारे लगाया करते थे ब्रश्टा चार मुक्त भारत ब्रश्टा चार मुक्त भारत ब्रश्टा चार मुक्त भारत लेकिन मन के कोने में संशे होता था कि यार ये भारत भरष्टाचार मुक्त वाकई हो सकता है क्या हम लोग लोग पाल बिल की मांग किया करते थे कभी-कभी मन में लगता था लोग पाल बिल भी आ गया तो क्या सारा भरष्टाचार खतम हो जाएगा 49 दिन की सरकार बनी 49 दिन की सरकार में आज हमारे कटर विरोधी भी मानते हैं कि दिल्ली से रिश्वत खोरी तो खतम हो गई थी पिछली बार सरकार बनाने के पहले हमारे अंदर जजबा था, जुनून था, रोमेंटिसिजम था, पागलपन था कि इस देश से ब्रष्टाचार दूर करके रहेंगे लेकिन 49 दिन की सरकार चलाने के बाद आज हमारे अंदर confidence है कि पांच साल के अंदर दिल्ली से ब्रष्टाचार खतम करके दिखा देंगे दिल्ली को भारत का सबसे पहला ब्रश्टाचार मुक्त राज्य बनाना है दोस्तों और हम कर सकते हैं और इसके लिए आज मैं वही घोशना करने जा रहा हूँ जो मैंने 28 दिसंबर 2013 को यहीं से की थी कि अब अगर दिल्ली में आप से कोई रिश्वत मांगे मना मत करना सेटिंग कर लेना अपना फोन जेब में हाथ डालना अपने मॉबाइल फोन को रेकॉर्डिंग पे लगा लेना जब वो पैसे मांग रहा है उसकी अवाज रेकॉर्ड कर लेना मुझे लाके दे देना हम उसके खिलाफ सक्ष सक्ष कारवाई करेंगे इसके लिए हम जल्दी से जल्दी वोई टेलिफॉन लाइन शुरू करने वाले हैं जिस टेलिफॉन लाइन से 49 दिन की सरकार के दोरान भरष्टाचारी घबराने लगे थे और दूसरा जिसके लिए अन्ना हजारे जी ने और हम सब लोगे ने मिलके इसी रामलीला मैदान में इतना बड़ा अंदोलन किया था जल्लोग पाल बिल जल्लोग पाल बिल भी पास करना बहुत जरूरी है जल्द से जल्द जल्द लोग पल बिल पास करेंगे लेकिन मैं मीडिया के साथियों से हाथ जोड के गुजारिश करना चाहता हूँ मैं गाड़ी से उतरता हूँ तो माइक लगा देते हैं कितने घंटों में करोगे जी 24 घंटों में करोगे कि 30 घंटों में करोगे 30 घंटों में करोगे कि 32 घंटों में करोगे मैं उनसे कहना चाहता हूँ जी सरकार ऐसे नहीं चलती जितने दिनों में दूसरी पार्टियां कर सकती हैं दूसरी पार्टी उन्हें तो 65 साल में नहीं किया हम आपको जल्द से जल्द करेंगे लेकिन एक एक काम ठोस करेंगे मजबूती के साथ करेंगे मैं आज इतना आपको वादा करता हूँ 24 घंटे काम करेंगे हम लोग हमारी पूरी टीम मैं मेरे मंतरी मेरे मले 24 घंटे काम करेंगे अभी तो मैंने मुख्य मंतरी पद की शपत भी नहीं ली थी जैसे ही नतीजे आए हम लोग काम के उपर लग गए मुझे बुखार था आज भी क्रोसीन खा के आया हूँ यहां पे लेकिन अपने तन मन धन की परवा किये बिना 24 घंटे हम लोग काम करेंगे लेकिन मीडिया के साथियों से यह यह नुरोध है कि यह घंटों में सरकार मत चलाईएगा दिल्ली के जनता ने 5 साल दिये हैं दोस्तों पिछले कुछ महीनों में दिल्ली के अंदर कुछ घटनाएं घटी जिससे सारी दिल्ली के लोग बहुत नाराज हैं बहुत गुस्से में धर्मों के बीच में कुछ दंगे कराने की कोशिश की गई कुछ चर्च एक चर्च को आग लगा दी गई कुछ चर्च हैं जिनके उपर हमले किये गए दिल्ली के लोग शांति प्री हैं पिछले 35 साल में दिल्ली में इस किसम की कभी हम लोगों ने घटनाएं नहीं देखी दिल्ली के लोग इसे कभी बरदाश्त नहीं करेंगे इसी दिल्ली के लोग हिंदू, मुसल्मान, सिक, इसाई, जैन हम सब लोग मिलके दिवाली भी मनाते हैं हम सब लोग मिलके इद भी मनाते हैं हम सब लोग मिलके क्रिसमस भी मनाते हैं हम सब लोग मिलके सारे तोहर मनाते हैं उन सारी ताकतों से मैं कहना चाहता हूँ जो इस किसम की राजनीती कर रहे हैं कि इस किसम की राजनीती बंद कीजिए दिल्ली के लोग इसे बरदाश्त नहीं करेंगे हालांकि दिल्ली पुलिस सीधे तौर पर दिल्ली सरकार के अंडर में नहीं आती है लेकिन फिर भी मुझे पूरा भरोसा है कि हम दिल्ली पुलिस के साथ मिलके दिल्ली को एक ऐसा शेहर बनाएंगे जिसमें हर हिंदू सुरक्षित महसूस कर सके हर मुसल्मान अपने आपको सुरक्षित महसूस कर सके हर क्रिश्चन अपने आपको सुरक्षित महसूस कर सके हर सिख अपने आपको सुरक्षित महसूस कर सके हर धर्म हर जाती का लोग अपने आपको सुरक्षित महसूस कर सके मैं अभी प्रधान मंत्री जी से भी मिलने गया था प्रधान मंत्री जी को मैंने यही कहा कि हम केंद्र सरकार के साथ कंस्ट्रक्टिव कॉपरेशन चाहते हैं सकारात्मक सहयोग चाहते हैं हम केंद्र सरकार के हर अच्छे काम में से योग देंगे और हम यही चाहते हैं कि केंद्र सरकार दिल्ली सरकार के साथ मिलके दिल्ली को एक अच्छा और बहतर शहर बनाने की कोशिश करें पिछले पंद्रा साल से भारतिये जंता पार्टी ने अपने चुनाव के हर मेनिफेस्टों में हर चुनाव के पहले दिल्ली को पूर्न राज्य का दर्जा देने की बात कही पिछले पंदरा साल से भारतिय जंता पार्टी दिल्ली को पूर्न राज्य का दर्जा दिलाने के लिए लड़ती रही लोगसभा चुनाव के पहले भी भार के जंता पार्टी ने दिल्ली के लोगों को वादा किया था कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे मैंने प्रधान मंत्री जी को यही कहा कि भगवान इस से सुनहरा मौका नहीं दे सकता दिल्ली के अंदर हमारा पूर्ण वहुमत है के अंदर के अंदर आपका पूर्ण वहुमत है अगर मैं और आप हम दोनों ये बात मान लें कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना चाहिए तो दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा मिल जाएगा मैं तो तयार हूँ और मुझे उम्मीद है ये भी कहा कि प्रधान मंत्री के तोर पे उनके पास बहुत काम रहते हैं बहुत बिजी हैं पूरे देश के बारे में उनको सोचना होता है विदेशों में भी कई बार जाना होता है तो दिल्ली के अंदर जब घटनाएं घटी हैं जब बलातकार होते हैं जब अपराद बढ़ते हैं तो प्रधान मंत्री के पास इतना समय नहीं होता कि दिल्ली के लिए वो समय दे सकें तो मैंने उन से निवेदन किया कि दिल्ली चलाने की जिम्मेदारी दिल्ली वालों पर छोड़ दीजिए आप पूरे देश को चलाईए पूरे देश ने आपको ये आमा अदमी की सरकार सबकी सरकार है जाहे आपने हमें वोट दिया या नहीं दिया मैं आप सबका मुख्य मंत्री हूँ उन तीन विधान सभाओं जिनके अंदर आम अदमी पार्टी के विधायक नहीं है हम उन तीनों को भी अपना विधायक मानते हैं हम उस किसम की राजनिती नहीं करेंगे मैंने देखा है चुनाव के बाद कुछ पार्टीयां बैठ के बूत की अनलिसिस करती है इस बूत से हमें वोट नहीं आए इस बूत से हमारे लिए पूरी दिल्ली हमारा बूत है जी पूरी दिल्ली के लोगों की सेवा करनी है सब लोगों को मिलके दिल्ली बदलनी है और दो शब्द व्यापारियों के लिए दिल्ली के व्यापारियों ने इस चुनाव में बहुत सहोग दिया अब एक छोटी से गुजारिश करना चाहता हूँ सरकार चलाने के लिए तो पैसा चाहिए मैं आप सब लोगों से दिल्ली के सभी व्यापारियों से सभी लोगों से आज मैं ये वादा करता हूँ कि आपको कोई भी विभागा के तंग नहीं करेगा कोई भी विभागा के आप से पैसे नहीं लेगा आप खुल के दंद अपना बिजनस करो हम चाहते हैं कि आपका बिजनस बढ़े हम चाहते हैं कि उद्योग बढ़े लेकिन अपना सब लोग अपनी इच्छा से पूरा पूरा टैक्स भर देना और मैं ये वादा करता हूँ हो सकता है अभी तक जो आप टैक्स देते थे वो टैक्स में से कुछ पैसा चोरी हो जाता था अब कम से कम आप जो एक एक पाई दोगे आपके पैसे को मैं चोरी नहीं होने दूँगा आपके दियोए टैक्स किये एक एक पाई को आपके बच्चों की शिक्षा पे लगाएंगे अस्पतालों पे लगाएंगे सडकों पे लगाएंगे आपकी मार्केट को ठीक करेंगे पारकिंग बनाएंगे महिलाओं को सुरक्षा देंगे बिजली पानी ठीक करेंगे एक भी पैसे की चोरी नहीं होने देंगे इसलिए दिल खोल के टैक्स दीजिएगा मैं उननचास दिन में मैंने एक चीज सिखी थी सरकार में पैसे की कमी नहीं है पैसा बहुत है जी नियत की कमी है अच्छी नियत वाले आते हैं तो इसी पैसे में खूब विकास हो सकता है जब से हमारी सरकार को बहुमत मिला है जगे जगे से मेरे पास फोन आ रहे हैं किसी ने कहा बाई साब आपने बीस कॉलेज बनाने के लिए बोला है तीन कॉलेज बनाने का पैसा मैं दूँगा किसी ने कहा कि बाई साब फलाने फलाने जगे स्कूल बनवा दो उसकी जमीन मैं दूँगा किसी ने कहा कि बाई साब एक हजार CCTV कैमरे मैं दूँगा सरकार के लिए दोस्तो मैंने तो एक ही चीज सिखी है इस देश की जनता बहुत अच्छी है जनता को गले लगा लो जनता अपना विकास खुदी कर लेगी दोस्तो हम लोग दिल्ली से एक और नई किसम की शुरुवात करना चाते हैं यह वी आईपी कल्चर खतम करना चाते हैं आख खुदी बताओ आपको अच्छा लगता है क्या कि जब सड़क के उपर से कोई बड़ा मंत्री जा रहा हो और सारी सड़के घंटे के लिए बंद कर दी जाए सारा ट्रैफिक जाम हो जाए यह आपको अच्छा लगता है क्या कि लाल बत्ती की गाड़ी लगा के कोई मंत्री पू-पू-पू-पू-टू-टू करता हुआ निकल जाए मुझे पता चला है कई यौरोप के डवलप्ड कंट्रीज में विक्सित देशों में वहां के प्रधान मंत्री आपको बस्टेंड के उपर खड़े मिल जाते हैं हम ऐसा कल्चर क्यों नहीं ला सकते समय लगेगा उसी की एक शुरुवात हमने उनन्चास दिन में की थी जब हमने कहा कि कोई भी लालबत्ती अब दिल्ली की दिल्ली सरकार की किसी की गाड़ी के उपर लालबत्ती नहीं लगेगी ना मुख्य मंत्री की गाड़ी के उपर लगेगी ना मंत्रियों की गाड़ी के उपर लगेगी लेकिन फिर से मेरा मीडिया के साथियों से हाज जोड के अनुरोध है इसका मजाक मत उड़ाओ हम कहते हैं हम लाल बत्ती नहीं लेंगे मीडिया वाले कहते हैं देखो इन्होंने गाड़ी ले ली गाड़ी ले ली अरे गाड़ी नहीं लेंगे तो काम कैसे करेंगे बताओ बिना गाड़ी के मंत्री काम कैसे करेंगे जो एक अच्छी शुरुआत है जो उसकी भावना है उसकी कद्र करने की हम सब लोगों की बराबर की जिम्मेदारी है अब देखना तीन दिन के बाद शुरू होगा केजरीवाल बड़े बंगले में चला गया केजरीवाल बड़े बंगले में चला मुझे पूरा एक महापुरुष ने कहा था कि इनसान कहीं भी पहुँच जाए उसको अपनी अवकात नहीं भूलनी चाहिए मुझे अपनी अवकात पता है मैं बहुँच चोटा सा अदमी हूँ मेरी बहुँच चोटी सी अवकात है आज मेरे घर में चार या पाँच कमरे हैं मैं जहाँ भी जाओंगा चार-पांच कमरों से ज्यादा की मिर को क्या जरूरत है भाई साब चार-पांच कमरे ही चाहिए हाद पैर पसारने के लिए उतनी जगे चाहिए और जगे की क्या जरूरत है लेकिन एक दफ्तर की तो जरूरत पड़ेगी नि तो मुख्यमंतरी काम कैसे करेगा आप सब लोग रोज मेर से सवेरे मिलने आया करोगे तो चार-सो पांच सो लोगों के बैठने की तो जगे जरूरत पड़ेगी कुरसियां तो बिछाओंगा वहाँ पे नि तो काम कैसे करूँगा तो बस इतनी जगे लूँगा मैं इतना ही बड़ा मकान लूँगा और बड़ा मकान नी लूँगा चिंता मत करो किरन बेदी जी की मैं बहुत इज्ज़त करता हूँ चुनावों में जीत या हार चलती रहती है मेरी बड़ी बेहन के बराबर है पुलिस में प्रशासन में उनका बहुत लंबा अनुभव है किरन बेदी जी को हम साथ लेके और समय समय पर उनकी गाइडेंस लेके हम काम करेंगे अजे माकन जी उनका नीतियां बनाने में सरकार चलाने में एक लंबा अनुभव है अजे माकन जी से भी हम लोग समय समय पर सला मश्विरा करेंगे उनकी गाइडेंस लेंगे हमें पार्टी बाजी नहीं करनी चाए भारत्य जन्ता पार्टी में अच्छे लोगों चाए कॉंग्रेस में अच्छे लोगों चाए दूसरी पार्टियों में अच्छे लोगों सब अच्छे लोगों के साथ मिलके हम सब लोगों को मिलके दिली को एक ऐसा शहर बनाना है कि अमीर और गरीब दोनों इस शहर के उपर गर्व कर सके दोस्तो आज मुख्यमंत्री की शपत मैंने नहीं लिए मुख्यमंत्री की शपत आप सब लोगों ने लिए दिल्ली का मुख्यमंत्री आज मैंने बना दिल्ली का मुख्यमंत्री आज दिल्ली का एक एक नागरिक बनाए आज से आप लोग आज़ादी की सांस लोगे जो रिश्वत खोरी चलती थी वो रिश्वत खोरी आज से बंदोगी मैं ये नहीं कहरा कि 100% रिश्वत खोरी बंदोगी लेकिन धीरे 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 मुझे उम्मीद है कि पांच साल के अंदर दिल्ली को भरष्टाचार मुक्त राज्य बना के दिखाएंगे और मैं हाद जोड़ के भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि हे प्रभू हमें सत्बुध्धी देना हमें साहस देना हमारे मन में कभी भी लालच पैदा ना हो हमारे मन में कभी भी अहिंकार पैदा ना हो हमें सही निर्ने लेने की ख्षमता देना और हम देश के लिए जिस तरह से आज अपना तन, मन, धन सब कुछ दाओं पे लगा के बैठे हैं इसी जजबे को बरकरार रखना दो शब्द कारेकरताओं के लिए आम आदमी पार्टी के कारेकरता हीरा हैं सोना हैं कई बार आखों में आसू आ जाते हैं उनकी कहानिया सुनके मुझे तो फिर भी इन लोगों को तो फिर भी एमेलेज को तो फिर भी शोहरत मिल गई पद मिल गया लेकिन उन लोगों को क्या मिला जो अपनी अपनी नौक्रिया छोड़के बैठे हुए जो अपनी अपनी दुकाने बंद करके बैठे हुए दोस्तों वो गुमनाम चेहरे उन लोगों ने बहुत मेहनत की है उन्होंने केजरी वाल के लिए मेहनत नहीं की आम आदमी पार्टी के लिए मेहनत नहीं की उन्होंने एक सुनेरे दिल्ली और सुनेरे भारत के लिए मेहनत की है एक बार जोरदार तालिया आम आदमी पार्टी के कारे करताओं के लिए बजा दीजिए मैं मुक्ष मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का अपने करतव्यों का और शुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूंगा